तो आज का जो वीडियो है वो बहुत ही स्पेशल है मेरे लिए आप सब क्योंकि आज मैं जिस वीडियो पर रियाक्ट करने अबाली हूं उस वीडियो के टाइटल से मुझे कूल भी अंदाज आनी है क्या है क्या है मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं है मुझे लगा कि मैं इतनी सारे ओडियंस पाकिस्तानी ओडियंस को जब इंटर्टेम कर रही हूं तो क्यों नहीं इसलाम कम्यूनिची के बारे में कुछ जान लिया जाए तो इसलिए मैं आज इस वीडियो के ऊपर रियक्ट करने वाली मुझे नहीं पता तो वीडियो में डारेक्ट चलती हूं और पता करती हूं कि क्या है क्या नहीं है तो प्लीज मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को end तक देखके प्लीज लाइक, share, subscribe करना बिल्कुल न भूले तो चलिए शुरू करते हैं और एक बात वीडियो शुरू कर देखते हैं वीडियो को मुझे कोई आइडिया नी स्टार्ट करता है तो स्टार्ट करते हैं तो आज रजा साल से जारी असारी अपरी सलजा हने काबसे सिर्फ इस मिजटो जैसा की तारी रवयात में प्यान किया जाता है कि सम्जम का ये जश्वा हरच इप्राहीम अरह सलाम के फर्जन हरच इसमाई आयसलाम के लिडियो रगड़ने के वज़े से उटा आज तक भी तहजिकात से पता चलता है इसलाम में सब इसलामी कम्यूनिटी में इस बोली वाटर के तरह है इवें इंडिया में भी एवें सब हिंडो का भी होली वाटर होता है सब के अपनी अपनी कल्चर में अलग अलग चीज़े होती है जल कि देखते हैं कि कोई चश्मा साट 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 से ज़्यादा असा तक जारे नहीं रहता में अगर हजिन रहीं रहीं सलाम को आज से पांच हजार साट कर बिल्ला की तरफ से यह हुक्त दिया गया कि उपनी बेवी हाज्रा और बेटे इसमाहिल रहीं सलाम को मक्का की बेवाबों के आवादी में जो बदे पानी का यह हुआ दीज मिता बहरा है जिसमें पानी की सटा ज्यादा से ज्यादा 18.05 लेटर और कम से कम 11 लेटर बताय जाती है जब अज़त अप्राहीम और अज़त इसमाई लेस्वाम ते यहाँ पर अलागे दर्किन उन्याद अगी तो यह जश्मा यहाँ पर मौजूद था तब से लेकर आख तक समसम का यह जश्मा यहाँ मौजूद है और माने की रहाने भी पदस्वत जारी है हर साथ लागों आज़मी ने हज़ो हो रा हर वसेप पर साथ आविजूद के चुने बड़े लागों के पर कहे जाते हैं कामे समसम अपनी जब इतना ज़्यादा इसको बिलीफ करते हैं लोग मतुद घरों पे भी लेकर जाते हैं इतने दूर दूर जाते हैं अब भी तो आइगेस बहुत आसानी हो गया पहले जब लोग जाते होंगे काबा में तो इतने सुविदाय मही होती होंगी मतलब सुविदा इतना इजी अवेलबल वोटर नहीं हुआ होका अभी तो पाइपलाइन की वैवस्था भी कर दी है असलिखान ये फराओ किया लगता है और इसमें किसी भी किसम के ज्यासी कश्च केमिकल की अमेदिश नहीं किया थी लेकि इसके बावज़ूद ये पीने के लिए सबसे बेतरी मश्रूब है कुछ साल कबर प्रिटिश फोर स्ट्रेडर अजन्सी ने दावा किया था किसम स्बके पानी में खतरनाक हद तक आरसी दित मजूद है और विसानी सहित के लिए धियदिश साथर माग रही British Standard Agency के इस दावे को बरतानिया ने अपने सबसे बड़े मश्रती दारे बीबी सी लंदन से मश्रती किया लेकिन उनके इस दावे को ओल्ड हैर्थ आउप्लेशन ने अधाय तौर पर रखन कर दिया सौधी जियोलोजिकल सर्वे के प्रेजिलेंट सुहिर नवाब का कहना है कि आवे समस्म का हर चार नहींटे बाद मकद और मुकर्मों के काएं जिदी दिबी बार्टे में हर लिहास से मौइना किया जाता है आवे समस्म की घीमिय तर्विकार और तेनी मुदारे से वालूख हुआ है तिसमे वो अज़सा शामिल है जो मेता जिगर आतों और बिलखसूस कुर्टों के लिए मुफीद है अग्तुबर 2017 से समस्म के पुम से में उतसिल पाइप लाइरों के तब्दिनी का काम चारी है जिन से में कद्रों करों में आवे समस्म की सिप्लाई की जाती है सुद्य हुकां का कहना है कि समस्म के पुम की ताविरों का ये कमल है ज़स 2018 से पहले ही कमल कर लिया जाएगा यार मुझे तो बिलकुल भी नहीं पता था कि ये होली वाटर इसलामी कम्यूनिटी में भी होता है और इतना फ्यॉर होता है मतलब लोग इससे ठीक होते हैं और कोई बिमारी नहीं है एक ऐसा वाटर जिसका कोई ट्रीटमेंट नहीं होता है तो मतलब ये तो खुदा का ही देन है कि आपको इतनी प्यॉर चीज मिल रही है धर्ती पे रहके जहांपे आप इतने गंदे गंदे काम करते हो आपको वो चीज मिल रही है जो भगवान ने आपको दी है तो मुझे तो ऐसा लगता है कि जिस तरह से हम इन सब चीजों का इतना ख्याल रखते हैं इतना आसपास को क्लीन रखते हैं सब कुछ रख के रिलिजिस चीजे अपने मंदिर मस्जिद को हम लोग इतना साफ़सपाई करते हैं तो पता नहीं क्यों हम अपने घरों के आसपास अपने नीचर को इतने अच्छे से कंजर्व क्यों नहीं करते हैं वो भी तो भगवान की देन है वो भी भगवान का दिया हुआ है आप लोगों के लिए हम सब के लिए स्टिल हम लोग यह सब नहीं मानते हैं हमको डर वहीं पर लगता है जहां पर हमको लगता है कि अगर इसके साथ हम कुछ गलत करेंगे तो भगवान हमारे उपर प्रपोग देंगे ऐसा हम लोग का साइकलोजी बन गया है तो उमीद करती हूँ कि आज सब इस वीडियो को देखे होंगे और समझे होंगे कि जिस तरह से इस जमजम वाटर खुदा की देन है यह आसपास का नीचर सब कुछ बवान में हमें ही दिया है तो उसे भी हमको अच्छे से रखना चाहिए जिस तरह हम इसे रखते हैं इसी के साथ मैं इस वीडियो को एंड करती हूँ मिलते हैं किसी अगले वीडियो के साथ थोड़ी और बहुत बातें जानेंगे इसलामी कम्यूनिटी के बारे में तो तब तक के लिए बबाई, टेक क्यार और लव यू आल